Hello and Welcome Guys, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपको जो है अपने फोन में no search meeting करके जो है आपको Google Meet में आपको problem आती है तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि कैसे guys आपको जो है इस problem को solve करनी है तो चलिए guys वीडियो स्टार्ट करते हैं मैं आपको बताता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जब भी आप से लोग meeting join करते हैं तब आपको इस तरीकी से दिखा हुआ आता है तो यह जो problem होती है वो आपको तभी देखने को मिलती है जब भी आप meeting join करते हैं तो जो उसका link रहते हैं उसको आप जो है सही से copy करके यहाँ पे paste नहीं करते हैं या तो फिर जो है उसमें कुछ spelling वगरा जो है आपसे जो है mistake हो जाती है तब यहाँ पे आपको इस तरीके से problem आती है तो सबसे पहले आप सही से link को copy कर यहाँ पे paste करिए जिसके बाद आपको यह problem नहीं आएगा otherwise अगर आपके फूर में network problem है तो भी यह problem आती है तो जो है आपको अगर आपके फूर में network problem नहीं है तो इस तरीके से आप Google Meet को search कर लिजे और उसको open करिए open करने के बाद जो है इसको application information पर जाना है और यहाँ पर आने के बाद guys यहाँ पर आपको storage में जाके इसका data clear कर देना है और उसके बाद यहाँ पर आपको data uses पर click करना है और यहाँ पर click करने के बाद जो है आपको wifi और mobile data को इस तरीके से enable कर लेना है ताकि यह जो application है वो आपके phone का data जो है अच्छे से use कर पाया तो इस तरीके से आप जो इसको enable करके ok कर लिजे जैसे आप यहाँ पर ok करेंगे तो उसके बाद दोस्तों आपको जो है अपने phone meet application को update करने लिए यहाँ पर जो google meet का application उसको update कर लिजे फिर आपको जो है बिल्कुल भी कोई भी problem नहीं आएगी तो अगर यह video आपको अच्छा लगा हो तो like कर दिजे और guys channel को subscribe भी कर लिजे